<clears throat> देखिए, तो हम बात करने जा रहे हैं ज्योमेट्रिक, basic Geometrical idea. उसमें हमने कुछ फिगर्स के बारे में बात की थी, रे है, लाइन है, लाइन सेगमेंट है, ये सब बताया था। आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ और फिगर्स के बारे में। वो पहला फिगर है triangle. अब triangle हमने पढ़ रखा है कि triangle क्या होता है, एक क्लोज्ड फिगर होता है जो तीन साइड से मिलकर बना होता है। ठीक है, ये triangle होता है, किसी भी शेप का हो सकता है, closed figure form by the three sides. तो जो आपके ए बी सी हैं ये वर्टिसेस कहलाते हैं। ए बी सी क्या होते हैं? ए बी सी वर्टिसेस कहलाते हैं, वर्टिसेस। देखिए वर्टिसेस जो होता है ना वो वर्टेक्स का प्लूरल होता है, मतलब इसको वर्टेक्स कहते हैं, वर्टेक्स। अब चूंकि बहुत सारे हैं इसलिए इसको प्लूरल में लिखेंगे तो वर्टिसेस कहलाते हैं। और जो आपका ए बी, बी सी और ए सी हैं ये साइड्स कहलाती हैं। A B, B C and A C ये आपकी साइड्स कहलाती हैं। <clears throat> अब एंगल क्या होते हैं? एंगल तीन होते हैं, दिख रहे होंगे। देखिए एंगल का नाम हम अगर देना चाहें तो नाम देखिए, इस एंगल का नाम कैसे देंगे, नेमिंग कैसे करोगे इस एंगल की? एंगल, इसको नेमिंग करने का तरीका हमने एंगल जब बताया था तो एंगल का नाम देने का तरीका बताया था। ये एंगल किन दो साइड से मिलकर बना है? <clears throat> ए बी और बी सी, दो साइड चाहिए ना इसे, एक लाइन इधर एक लाइन इधर। तो ये ए बी और बी सी से मिलकर के बना है। इसका नेमिंग कैसे करोगे, नाम कैसे दोगे इसको? हमने बताया था कि आप इस पॉइंट को बीच में रखिएगा, तो नाम कैसे दोगे इसको? एंगल ए बी सी। समझ आई बात? मतलब यहां से शुरू करेंगे यहां पहुंच जाएंगे, लेकिन ये पॉइंट कहां होना चाहिए? बीच में होना चाहिए। तो इस एंगल को हम कहेंगे, शॉर्ट में तो एंगल बी कहेंगे, केवल एंगल बी। तो एंगल बी का मतलब होता है इसके बीच का एंगल, लेकिन अगर पूरा नाम हम दें तो कहेंगे एंगल ए बी सी। हाँ, इस, इधर से भी आप काउंट कर सकते हैं ना, नेमिंग सी बी ए, मतलब इधर से आप जाओ चाहे इधर से आप जाओ, शर्त क्या है कि जो बी है वो मिडिल में होना चाहिए। ठीक है, एक एंगल ए है। अब बताइए एंगल ए को नेमिंग क्या करेंगे, इसको नाम बताओ कैसे लिखेंगे? <clears throat> हाँ, इसको एंगल बी ए सी लिख सकते हैं या इसको एंगल सी ए बी कर सकते हैं, यानी ये पहले वाले को एंगल सी बी ए कर सकते थे। उसी प्रकार से एंगल सी का जो नेमिंग है वो कैसे करेंगे, इसको angle B A C, sorry B C A या A C B, angle B C A या दूसरी तरीके से एंगल ए सी बी, ये एंगल्स लिखे जा सकते हैं। तो triangle में तीन एंगल्स होते हैं, उनको कैसे नाम देते हैं वो है, और तीन साइड्स होती हैं, इन्हें नोट करें। देखिए एक होता है interior and exterior of triangle. Interior and exterior word हमने इसके पहले भी डिस्कस किया है। क्या होता है? हाँ, होता है interior and exterior of triangle. तो जो आपके पॉइंट्स इसके अंदर होंगे, मान लिया पी क्यू आर इसके अंदर है तो ये इंटीरियर हो गए। इंटीरियर में कौन कौन से पॉइंट हो गए? पी हो गया, क्यू हो गया और आर हो गया। और बाहर मान लिया आपका एम पॉइंट है, एन पॉइंट है, कहीं भी हो सकता है, एस पॉइंट है, तो ये आपके एम, एन और एस ये एक्सटीरियर है। और अगर कोई पॉइंट इसकी साइड के ऊपर होगा तो हम कहेंगे ऑन the sides, ऐसा नाम उसको दे सकते हैं। ठीक है, अब एक बढ़िया सी, अच्छा ये बाउंड्रीज है इसकी। जब पेरीमीटर की हम बात करते हैं, पेरीमीटर जो कि बताया जाएगा, पेरीमीटर का मतलब होता है किसी क्लोज फिगर में आप एक पॉइंट से आउटर जो उसका बाउंड्री होती है वहाँ चलना शुरू कर दीजिए और लौट के वहीं पहुँच जाइए, तो जो टोटल लेंथ आपने कवर की वो उसकी पेरीमीटर है। जैसे मैं अगर इस triangle का पेरीमीटर कहूँ तो हम क्या कहेंगे, हम यहाँ से चलना शुरू करेंगे, इस बाउंड्री पे, फिर इस बाउंड्री पे, फिर इस बाउंड्री पे पहुँच गए। तो आपने एक्चुअली क्या किया, ये साइड लिया प्लस ये साइड लिया प्लस ये साइड लिया, ये बन गया पेरीमीटर। तो पेरीमीटर का मतलब होता है आउटर ऑर्बिट, आउटर जो उसका वो होता है बाउंड्री, उस बाउंड्री में टोटल लेंथ कवर करके फिर वहीं पर पहुँच जाइए। तो जो टोटल लेंथ आपने कवर की है that is known as the perimeter of that figure, उसका पेरीमीटर कहलाता है। ठीक है, अब triangle में दो चीजें और है, लिखिए एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड देखिए एल्टीट्यूड क्या होता है, किसी भी वर्टेक्स, वर्टेक्स पहचान के क्या होते हैं, ये जो एबीसी है वो वर्टेक्स है, अल, ए, ये वर्टेक्स कहलाता है और तीनों मिला के एक प्लूरल बनता है वो वर्टिसेस कहलाता है। ठीक है, तो अगला आता है एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड, वैसे एल्टीट्यूड को हाइट कहा जाता है, तो हाइट भी कह सकते हैं आप। किसी वर्टेक्स से अपोजिट बेस पर जो परपेंडिकुलर डाला जाता है, यानी perpendicular, perpendicular from a vertex to opposite base, opposite base या अपोजिट साइड कह दीजिए, is called altitude. Altitude यानी किसी भी वर्टेक्स हाँ, इसका भी कंस्ट्रक्शन है, अभी हम बताने की कोशिश, अभी आप नहीं सीख पाओगे, अभी हम सिखाने की कोशिश करेंगे। आपने कंपास है आपके पास? कंपास क्या होता है? हाँ, कंपास निकालो जरा, निकाला। अब जरा समझिएगा, सावधान। स्केल से एक लाइन खींचो यहां पर, मैं आपको ये परपेंडिकुलर डालना सिखा रहा हूं। स्केल से लाइन खींचिए। अब देखो ध्यान से, आपको इस लाइन पर इस पॉइंट से परपेंडिकुलर डालना है। परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री का एंगल बना दे, यही है ना। अब देखो सावधान, कंपास लिया आपने और कंपास का जो टिप है पॉइंटर, वो हम ए पर रखेंगे, ठीक है। और देखो इधर इतना arc ले लो, इस लाइन को ऐसे दो जगह कट करें, ऐसे मतलब ऐसे arc खींचो यहां से कि दो जगह कट करेंगे, मतलब ये इसको सेंटर मानो और जो पेंसिल वाला पार्ट इधर रखो और ऐसे खींचो कि दो जगह कट करें, इसको काटिए। हम्म, पेन लगा लो ना उसमें, अगर पतला पेन होगा तो लग जाएगा। अब दो जगह कट कर रहा है। हम्म, बिल्कुल तलवार वगैरह लेके बैठा करिए, बिल्कुल तैयारी से। Geometry का पोर्शन चल रहा है तो उसमें कंस्ट्रक्शन भी सिखाते जाएंगे आपको। कट नहीं, वो तो कट करेगा ही कटेगा। अब आप समझिएगा, ये दो जगह यहां यहां कट किया है। आप सुनो ध्यान से, कंपास का पॉइंटर इस पॉइंट पे रखो, सुनो पहले, और उसमें रेडियस कितनी लोगे, इस ये वाली जो लेंथ है ना, इसके आधे से ज्यादा लो। और देखो इधर ऐसे रख करके यहां पर कट लगाओ, यहां पर नीचे ऐसे कट लगाओ। सुनिए, ये पॉइंटर ये रखा है यहां पर, आधे से अधिक दूरी ली और ऐसे हमने एक arc लगा लिया, इसमें लगा दिया। अब दूरी चेंज मत करना, अब वही पॉइंटर यहां पे रखो इस पॉइंट पे और फिर कट लगाओ एक इसके ऊपर, ऐसे उल्टा कट लगाओ।
लग गया? क्यों नहीं लगेगा? देखो हमको देखो, देखो ये आपकी लाइन ऐसे कटी थी, अब आप ये दो पॉइंट आपको मिले, आपने क्या किया, हमको कल देखते रहिए, आपने क्या किया, उसका पॉइंटर यहां रखा, रेडियस हाफ से अधिक ली, आधे से अधिक, और एक arc ऐसे नीचे खींचा, तो जब नीचे खींचोगे तो arc ऐसे खींचेगा ना, कहीं ऐसे खींचोगे तो arc ऐसे खींचेगा ना। अब आपने क्या किया, पॉइंटर जो इधर रखा था ना वो यहां रख दिया, और रेडियस वही ली और arc इधर घुमा दिया, तो ये arc यहां कट नहीं कर जाएंगे दोनों। अब देखो ये जहां पे कट कर रही है, एक पॉइंट मिला आपको, मान लीजिए ये बी पॉइंट है, और ए से बी को मिला दो, और बी को मिलाते वक्त ध्यान रखना, अच्छा मिला दीजिए बी को, मिला दिया, ये लाइन को इस पॉइंट पे कट कर रहा है, ये परपेंडिकुलर होगा, यही आपका परपेंडिकुलर है जो आपने किसी एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रा किया है, यानी ये है the perpendicular, जिसको नॉर्मल भी कहते हैं। परपेंडिकुलर का मतलब होता है 90 डिग्री एंगल बनाता हुआ, ठीक है, perpendicular drawn from the external point on the line, ठीक है। तो हमने इस triangle में क्या किया होगा, देखो ध्यान से, हम, हमको ए से खींचना है परपेंडिकुलर, तो हमने क्या, हम क्या करेंगे, ए से सेंटर मानेंगे और एक arc लगाएंगे जो ऐसे बी सी को दो जगह कट करेगा, ठीक है। इसके बाद बी को सेंटर मानेंगे, इस पॉइंट को सेंटर मानेंगे और रेडियस इसके आधे से अधिक दे करके ऐसे arc खींचेंगे और इसको करेंगे ऐसे arc खींचेंगे और इसको देंगे मिला ऐसे ऐसे, जहां भी कट, कट करेगा ये परपेंडिकुलर होगा। समझ में आई बात? तो ये खींचने का तरीका हमने बताया। तो ये हमने क्या बताया, एल्टीट्यूड। अब एल्टीट्यूड समझ में आ गया कैसे खींचते हैं, ये याद भी रखिएगा, मतलब ये बेसिक चीजें हैं तो याद रखिएगा। देखो ध्यान से, अब इसी प्रकार से हमने क्या किया, यहां सेंटर माना, ऐसे arc खींचा, यहां से एल्टीट्यूड खींच दिया तो ये 90 डिग्री, यहां से खींच दिया ये 90 डिग्री, तो ये एल्टीट्यूड, यानी यहाँ ए, ए, ए पी, बी क्यू और सी आर, they are altitude, ठीक है। तो लिखिएगा perpendicular from a vertex to the opposite base is called altitude. अब ये रफ, रफली डायग्राम बनाओ, ये परपेंडिकुलर खींचो और लिख दो A P B Q, here A P B Q and C R are altitudes, are altitudes, ये एल्टीट्यूड्स कहलाते हैं, ठीक है।
अब लिखिए, अच्छा जो एल्टीट्यूड होते हैं परपेंडिकुलर जो आपने ड्रॉ किए हैं, ये एक पॉइंट पे कट करते हैं, ठीक है। जिस पॉइंट पे कट करते हैं इसका एक नाम होता है। देखिए intersection point of, intersection point of altitudes, altitudes. और खास बात है ये एल्टीट्यूड तीनों एक ही पॉइंट पे कट करेंगे। आप चाहें तो कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, triangle बनाइएगा और यहां से यहां पर परपेंडिकुलर खींचना आपको आता है। यहां से सब तीनों पॉइंट से खींचोगे तो अपने आप देखोगे कि वो तीनों परपेंडिकुलर एक ही पॉइंट पे कट करेंगे। तो जो उसका इंटरसेक्शन पॉइंट है उसे हम कहते हैं आर्थो सेंटर। क्या कहते हैं? आर्थो सेंटर। ये बड़े क्लास की बात है, लेकिन चूंकि यहां एल्टीट्यूड दिया गया है तो फिर जब एल्टीट्यूड है तो उसका नाम आपको मालूम होना चाहिए। इसको हम आर्थो सेंटर कहते हैं। मीडियन, अगला है मीडियन। ये डायग्राम ड्रॉ कर लिया है ना, लिखिए मीडियन। अब देखिए मीडियन क्या होता है, ये एल्टीट्यूड है, नए नए वर्ड हैं, इन्हें याद भी रखिएगा क्योंकि बड़े क्लासेस में जब आप जाएंगे तो ये सब बताया जाएगा कि आपको याद होना चाहिए। मीडियन, देखिए किसी भी triangle में हर साइड का एक मिड पॉइंट होता है। मान लिया हम एक ऊटपटांग टाइप ऑफ triangle बनाते हैं, ये लेंथ जानबूझ के हमने बड़ा बड़ी कर दी। मैंने एक triangle एबीसी बनाया, अब P जो है मिड पॉइंट ऑफ बीसी है। अगर मैं कह रहा हूं P mid point of BC है, मतलब ये बीपी और पीसी सेम होंगे। तो मिड पॉइंट ऑफ बीसी को जब मैं ए से मिलाऊंगा, this is median. मतलब मीडियन परपेंडिकुलर होगी जरूरी नहीं है, ठीक है। तो आप क्या कहेंगे कि the line joining the vertex to the mid point of opposite side. समझ आई बात नहीं आई है? यानी हम कहेंगे line joining the vertex to the mid point of opposite, mid point of opposite side, opposite side is called median, is called median. यानी किसी भी वर्टेक्स को अपोजिट साइड के मिड पॉइंट से जो लाइन मिलाई जाती है वो मीडियन कहलाती है, ठीक है। अब इसी प्रकार से हमने इसका मिड पॉइंट लिया, क्या हो गया? Line joining the vertex to the mid point Mid point of opposite side is called median. अब देखिए एसी का मिड पॉइंट मैंने क्यू ले लिया तो ये बी क्यू हमने खींच दिया, इसका मिड पॉइंट हमने आर ले लिया तो हमने आर सी खींच दिया। तो यहां पर तो ए पी, दूसरा B Q and C R, ये मीडियंस हैं, आर मीडियंस, इन्हें मीडियंस कहते हैं। और मीडियंस जहां पे कट करती हैं उसको हम सेंट्रॉइड कहते हैं। यानी मान लीजिए ये पॉइंट है जी पे कट करेंगी तो intersection of median, intersection of median ये आपका सेंट्रॉइड कहलाएगा, ये नाम है इसका। तो ये तो आपका हो गया तीन साइड का फिगर triangle. उसमें क्या-क्या होता है? साइड्स होती हैं, एंगल्स होते हैं, एल्टीट्यूड होता है और मीडियंस होती हैं, और भी चीजें होती हैं। सेमी अगर आप circle के ब-, अ, triangle के बाहर circle बनाओगे तो एक और नाम आएगा, तो, तो बात की बात है। अब देखिए quadrilateral, चार साइड का फिगर हम लेने जा रहे हैं। quadrilateral नाम से लग रहा है कि फोर साइडेड क्लोज्ड फिगर, तो आप लिख दीजिएगा four sided polygon. Close figure को आप जानते हैं पॉलीगॉन कहते हैं। circle पॉलीगॉन है, साइड से जो मिलकर बना हो, फिर समझिएगा जो साइड से मिलकर बना है, साइड बोले तो स्ट्रेट लाइन, circle कर्व से मिलकर बना होता है, इसलिए पॉलीगॉन नहीं होता है। तो लिख लीजिएगा four sided polygon is a quadrilateral, इसको quadrilateral कहते हैं। अब मैं इसके नाम देता हूं, इसको उटपटांग टाइप आप बनाएंगे, कोई विशेष टाइप का नहीं बना रहे, कोई भी टाइप का हो सकता है। तो हमने नहीं नहीं पॉलीगॉन का मतलब होता है जो स्ट्रेट लाइन से मिलकर बनते हैं, स्ट्रेट लाइन से क्लोज फिगर। तो आप जानते हैं कि किसी भी स्ट्रेट लाइन से अगर क्लोज फिगर बनाना है तो आपको कम से कम तीन साइड्स होनी चाहिए। तो अगर मैं आपसे कहूँ स्मॉलेस्ट पॉलीगॉन तो आप कहेंगे that is triangle. दो साइड्स को आप क्लोज नहीं कर सकते, कर्व से नहीं, स्ट्रेट लाइन से नहीं क्लोज कर सकते। तो यहां पर ए बी सी डी जो है वो पॉलीगॉन है। ए बी सी डी क्या है? ये quadrilateral है, पॉलीगॉन जिसका नाम quadrilateral है।
अब क्या क्या इसमें है? एक तो इसमें वर्टिसेस हैं। हमने हमने कहा vertices is the plural of vertex. Vertex का जो प्लूरल होता है वर्टिसेस होता है। यहां वर्टिसेस ए है, बी है, सी है और डी है। तो वर्टिसेस यहां पर क्या है? A, B, C and D, ये वर्टिसेस होते हैं। दूसरे इसमें साइड्स होती हैं, तो साइड्स तो आपको चार दिख रही होंगी। एक साइड ए बी है, एक बी सी है, एक सी डी है, वो एक डी ए है। तो A B, B C, altitude draw कर सकते हैं हम, वो ड्रॉ करना पड़ता है। देखिए वहां पर एल्टीट्यूड एक स्पेशल नाम होता है, यहां पर एल्टीट्यूड ऐसा पर्टिकुलर नहीं है जहां से, भाई देखो एल्टीट्यूड तो कहीं से भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपसे कहा जाए कि इस पॉइंट से इस लाइन पर परपेंडिकुलर खींचिए तो एल्टीट्यूड होगा। खींचना आपको आता है कि इसको आप सेंटर मानेंगे, एक आर खींचेंगे, आर को हाफ कर देंगे और उसको मिला देंगे, ठीक है। तो ये साइड्स हो गई जाकर के। कितनी साइड्स हो गई? चार। चार एंगल्स होते हैं। एंगल्स के नाम कैसे लिखेंगे? देखिए एंगल्स के नाम तो आप वर्टिसेस के नाम से लिख सकते हैं, यानी angle A, angle B, angle C, angle D. अगर मैं आपसे कहूं एंगल ए का फुल नेम बताओ तो क्या नाम देंगे आप इसको? एंगल ए का फुल नाम बताओ, किन दो साइड से मिलकर बना है? बी और डी नहीं भाई, ए बी और ए डी। बी और डी तो पॉइंट हो गए, हमने कहा किन दो साइड से मिलकर बना है। भाई कोई एंगल दो साइड से मिलकर बना होता है, दो लाइन से बनता है ना, तो उन दो लाइन के नाम थे ए बी और ए डी से बना है। तो आप एक कॉर्नर में बैठ जाओ और इसको पूरा राउंड लगा दो, ये पॉइंट बीच में होना चाहिए। इस एंगल का नेमिंग कैसे करोगे? हाँ समझ में आ गया। इस एंगल का नाम अगर आपसे कहा जाए कि एंगल सी का नाम बताओ तो कैसे करोगे? तो एंगल का नाम जाना पहचाना आ गया ना। तो पहले आपको जानना पड़ेगा कि वो एंगल किस पॉइंट पे बना हुआ है, किन दो साइड से मिलकर बना हुआ है, और उस साइड के एक कॉर्नर में आइए और पूरा एक राउंड कंप्लीट कर दीजिए। ये पॉइंट सेंटर पे होना चाहिए, बीच में होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें एक आता है डायगोनल, अगला पॉइंट इसमें आता है डायगोनल। डायगोनल देखिए डायगोनल क्या होते हैं? अपोजिट वर्टेक्स। वर्टेक्स क्या होते हैं? ए बी सी डी। इसमें अपोजिट वर्टेक्स, ए के अपोजिट कौन है?
तो अगर अपोजिट वर्टेक्स को मिला देते हैं तो ये एक डायगोनल बन जाता है। बी का अपोजिट कौन है? तो अगर मैं बी को डी से मिला देता हूं तो ये ये डायगोनल बन जाता है। तो डायगोनल के नाम क्या दे सकते हैं? ए सी एंड बी डी। तो ये डायगोनल हो गए, ठीक है। ये अभी आपने पढ़े तो है नहीं कभी, देखिए है कुछ नहीं, नए नए नाम है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए Geometry पूरी क्लियर हो जाए कि क्या क्या होता है, ये जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। अब एक बढ़िया सी चीज हम नाम ले रहे हैं, बहुत ध्यान समझिएगा, एडजेसेंट साइड्स। एडजेसेंट साइड्स, देखिए जैसे एडजेसेंट रूम होता है, एडजेसेंट रूम कौन सा होता है? मिला हुआ रूम, आपके रूम से मिले हुए रूम को एडजेसेंट कहते हैं, ठीक है। अब हम कोई एक साइड ले रहे हैं, ए बी से मिली हुई साइड कौन से है? बीसी, एडी भी है, तो ए बी और बीसी ये क्या कहलाएंगी? ये एडजेसेंट साइड्स कहलाएंगी, ठीक है। मतलब ए बी और बीसी ये ग्रुप हुआ, ए बी एंड बीसी ये ग्रुप हुआ, ये एडजेसेंट साइड्स का है। अच्छा, बीसी और सीडी, बीसी ए बी लिख चुके हैं ना, तो बीसी के साथ एडजेसेंट क्या होगा? सीडी। अच्छा, सीडी के साथ कौन होगा? डीए, और डीए के साथ कौन होगा? एबी। ये जो पेयर हैं ये एडजेसेंट साइड्स के, ए एंड का साइन लगा है बीच में, आप चाहो एंड लिख लो। तो समझ में आ गया कि दो एडजेसेंट साइड कैसे पहचानते हैं भाई, आपके रूम से इधर वाला रूम एडजेसेंट, आपके रूम से इधर वाला एडजेसेंट। तो आपका एक पेयर इस रूम के साथ बनेगा, एक पेयर इस रूम के साथ बनेगा, लेकिन ये दोनों आपस में जो रूम है अगल बगल, ये वाले एडजेसेंट नहीं है, ठीक है। तो जैसे ए बी का एडजेसेंट बी सी है और ए बी का ए डी है, तो आप A B B C A D नहीं लिख सकते हैं क्योंकि बी सी और ए डी का पेयर एडजेसेंट नहीं है, ठीक है। दूसरा होता है एडजेसेंट एंगल्स भी होते हैं, मिले हुए एंगल्स। तो एडजेसेंट एंगल्स देखिए, अगला नाम है एडजेसेंट एंगल्स। देखो एंगल ए के साथ कौन सा मिला हुआ एंगल है?
तो एंगल ए और बी का एक ग्रुप हो गया एंड एंगल बी। अब एंड एंगल डी नहीं लिख सकते ना हम, हम यहाँ पर एंड एंगल डी नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि बी और डी आपस में एडजेसेंट नहीं है, तो वो उस ग्रुप में नहीं आता है, तो दो दो की पेयर हमको लेनी पड़ेगी। यानी कि एक ही साइड पे, एक ही साइड पे जो दो एंगल बनते हैं वो एडजेसेंट होते हैं। तो इस साइड पे दो एंगल बने ए और बी, इस साइड में दो बने बी एंड सी, तो यानी कि एडजेसेंट एंगल्स का जो पेयर होगा वो angle A and angle B होगा। दूसरा पेयर होगा angle B and angle C होगा, तीसरा पेयर होगा angle C and angle D होगा, और चौथा होगा angle D and angle A. तो ये पेयर्स जो हैं एडजेसेंट एंगल्स के हैं। अगला होता है अपोजिट साइड्स। वो तो नाम से लग रहा है कि अपोजिट कौन सी साइड्स हैं। अपोजिट साइड्स, ए बी के अपोजिट कौन है? एसी अपोजिट साइड नहीं है भाई, एसी तो ऑलरेडी ऐसे ही जा रहा हो तो डायगोनल है, वो तो साइड है ही नहीं। एसी और बीडी डायगोनल है, ये साइड नहीं है। एबी के, एबी के जस्ट अपोजिट ये वाली साइड है जिसमें ये ना आए। हाँ, तो एबी और डीसी ये अपोजिट साइड्स हैं, और बीसी एंड एडी ये है अपोजिट साइड्स। ठीक है, इसी प्रकार से अपोजिट एंगल्स होते हैं। अपोजिट एंगल्स होते हैं, एंगल ए के अपोजिट एंगल सी और एंगल बी के अपोजिट एंगल डी। तो ये जो आपका ग्रुप है ये अपोजिट एंगल्स का है। तो ये पूरा इसका डिस्क्रिप्शन है पूरी फैमिली का quadrilateral समझ में आ गया। अब दो चीजें नहीं हम बता रहे हैं कि इंटीरियर और एक्सटीरियर, जो पॉइंट अंदर होंगे वो इंटीरियर पॉइंट्स होंगे, जो पॉइंट बाहर होंगे वो एक्सटीरियर पॉइंट्स होंगे। ठीक है, अब लिखिए circle. circle की फैमिली हम बताने जा रहे हैं। इसको एक बार रिवाइज कर लेना, इसके नेमिंग जो दी गई है एडजेसेंट और अपोजिट, डायगोनल, वर्टिसेस, एंगल्स, ये सब ध्यान से पढ़िएगा। ठीक है, circle क्या होता है?
देखिए अगर हम कहें कि circle क्या होता है तो आप क्या कहेंगे? यानी कि आप एक ऐसा फिगर ड्रॉ करें, देखिए ध्यान से, एक पॉइंट को ऐसे घुमाएँ कि इस पॉइंट की इस वाले फिक्स पॉइंट से दूरी सेम रहे, तो ये क्या बन जाएगा? circle. हमने एक पॉइंट फिक्स कर दिया, ठीक है, और दूसरा पॉइंट ऐसे, ये मान लीजिए यहाँ से फोर टू सेंटीमीटर डिस्टेंस पर ये है, तो ऐसा इसको घुमाइए कि ये फिक्स पॉइंट से टू सेंटीमीटर ही बना रहे, तो this will form the circle. The distance of a point from a fix point is always constant, then we get a circle. कह सकते हैं अगर एक ऐसे, ऐसा पॉइंट ट्रेस करें, देखिए if we trace a point, या sorry if we trace the path of a point, if we trace the path of a point whose distance from a fixed point, whose distance from a fixed point always remains the same, always remains the same, then the figure obtained is called circle. Then the figure obtained is called circle. ये ऐसे हमने लिखवा दिया आपकी जानकारी के लिए। And the fixed point is called center of the circle. <clears throat> The, the fixed point is called center of the circle. मतलब देखिए एक पॉइंट हमने फिक्स कर दिया, मान लिया ओ फिक्स कर दिया, और एक ऐसा पॉइंट जिसको इस तरह घुमाया और इसका पाथ जो था उसको ट्रेस किया कि ये डिस्टेंस हमेशा सेम रहे, तो हमने देखा जो फिगर ऑब्टेन होता है वो circle होता है, ठीक है। और यही अगर थ्री डायमेंशनली आप घुमा दो चारों तरफ तो ये बन जाएगा स्फीयर। रिंग की तरह शेप में बनाओगे तो circle, अगर इसको आपने थ्री डायमेंशन ऐसे घुमा दिया तो it will form the sphere, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर जो हमने ट्रेस किया है पाथ, जो आउटर ऑर्बिट में आउटर circle बनाई है, ये इसका कहलाता है सरकमफ्रेंस। क्या कहलाता है? ये इसका सरकमफ्रेंस है, बाउंड्री है इसकी, इसकी बाउंड्री या सरकमफ्रेंस। हाँ देखिए ये जो ये फिक्स पॉइंट था, फिक्स पॉइंट का नाम हमने क्या बताया? सेंटर। और जो पॉइंट ये, ये इसको जो इसका पाथ था इसको कहते हैं सरकमफ्रेंस। क्या कहते हैं? सरकमफ्रेंस कहते हैं, ठीक है। अब क्या क्या यहां पर आता है? पहला तो यहां पर आता है रेडियस, रेडियस क्या होता है देखो ध्यान से, सेंटर से सरकमफ्रेंस को मिलाने वाली कोई भी लाइन वो रेडियस कहलाती है। Any line joining from the centre to the circumference, यानी यहां पर ओ से ए तक जो ज्वाइन किया गया है वो रेडियस कहलाएगा और रेडियस को इंडिकेट करेंगे हम आर से। circle के बारे में पढ़ाया अभी इसके पहले आपने, इसके, इसके पहले circle के बारे में पढ़ाया गया है। हम्म, तो ये नया, नई चीज है, ध्यान से देखिएगा। दूसरा इसमें आता है डायमीटर। डायमीटर देखो डायमीटर क्या होता है, जरा ध्यान से समझिएगा। एक लाइन सेगमेंट, मैंने क्या वर्ड यूज किया है, लाइन सेगमेंट क्या होता है, पार्ट ऑफ द लाइन जिसका एंड पॉइंट कहां हो, circle पर हो और जो सेंटर से होकर गुजरे। मान लीजिए ये लाइन सेगमेंट है और कहां से पास हो रहा है, सेंटर से होकर जा रहा है, उसको हम कहते हैं डायमीटर। डा-, नहीं नहीं नहीं, अगर सेंटर से जाएगा तो रेडियस, वो पूरी circle को टच करता हुआ जा रहा है तो वो कहलाता है डायमीटर। तो यहां पर डायमीटर क्या है, पी क्यू, ये डायमीटर है। और डायमीटर जो है उसको हम कैपिटल डी लिख सकते हैं और ये रेडियस का डबल होता है, क्योंकि आर इधर, ये रेडियस थी ना, तो आर इधर भी होगा, आर इधर भी होगा, तो रेडियस को जब डबल कर देंगे तो आपको मिलेगा डायमीटर। तो आप कह सकते हैं डायमीटर क्या होता है, एक लाइन सेगमेंट जिसके एंड पॉइंट circle पर हो और जो सेंटर से होकर, सेंटर से होकर जाना चाहिए। पता आप कोई भी लाइन ऐसे ड्रॉ करोगे तो वो डायमीटर नहीं होगा, ये तो डायमीटर होता है। मतलब डायमीटर जो होता है वो रेडियस का डबल होता है, ये याद रखिएगा। Diameter is equal to 2 times of radius, radius का ये डबल होता है। नए नए वर्ड आएंगे, ध्यान से पढ़िएगा। इंटीरियर एक्सटीरियर जानते हैं आप, circle के अंदर है तो इंटीरियर, बाहर है तो एक्सटीरियर होगा, ठीक है। अंदर के पार्ट को हम सर्कुलर रीजन कहते हैं। अंदर का जो पार्ट है वो क्या कहलाता है, सर्कुलर रीजन कहलाता है। अब लिखिए कॉर्ड, नया वर्ड आएगा कॉर्ड। कॉर्ड देखो ध्यान से, <clears throat> ऐसी लाइन सेगमेंट, जब मैं लाइन सेगमेंट कहता हूं तो उसकी लेंथ जो है उसके दो एंड पॉइंट हो जाते हैं। जब मैं लाइन कहता हूं तो वो दोनों तरफ इनडेफिनेटली दूर तक चली जाती है। एक ऐसी लाइन सेगमेंट जिसके एंड पॉइंट सरकमफ्रेंस पर हो। अगर हम डेफिनेशन कहें कि आप कहेंगे line segment joining any two point on the circle, a line segment joining any two point on the circle, any two points on the circle is called chord. इसको हम कहते हैं कॉर्ड। कोई भी line segment, a line segment joining any two points on the circle is called chord. देखिए ध्यान से, आप इस circle पर कोई भी दो पॉइंट ले लीजिए। हमने यहां पर दो पॉइंट ले लिए, ये पॉइंट हमने ले लिया एल, ये पॉइंट ले लिया हमने एम। तो यहां पर लिखेंगे here L M is the chord, L M is the chord, ये एल एम इसका कॉर्ड है, ये कॉर्ड हो गई। समझ में आई बात? अब जरा समझिएगा, आपको एक कॉर्ड और दिख रही होगी यहां पर, है? हमने एम नहीं, हमने ज्वाइन कहां किया? जो ज्वाइन है उनको देखो, ज्वाइन तो बहुत सारी बनेंगी। पी क्यू दिख रही है आपको, और पी क्यू का एक और नाम है, अभी पी क्यू का नाम बताया हमने क्या होता है, यानी इसका नाम क्या था। मतलब समझिएगा, अगर किसी circle में आप कॉर्ड खींचना शुरू करिए तो जो डायमीटर होगा सबसे लंबा होगा, नहीं होगा? तो आप कह सकते हैं कि diameter is the longest chord, कह सकते हैं। तो यहां पर आप लिखना चाहें तो लिख लें कि diameter is the longest chord, सबसे बड़ी कॉर्ड जो होगी वो डायमीटर होगी, ठीक है। उसके बाद लिखिए segment of a circle, segment of a circle. नए नए वर्ड्स आ रहे हैं, ध्यान से पढ़िएगा। सेगमेंट, सेगमेंट का वैसे अगर इंग्लिश मीनिंग हम बताएं तो सेगमेंट को क्या कहेंगे आप?
नहीं, मैं, मैं Geometry की बात नहीं कर रहा हूँ। जब सेगमेंट वर्ड यूज करते हैं तो सेगमेंट का मतलब होता है टुकड़ा, ए पार्ट, उसका टुकड़ा, इसको सेगमेंट कहते हैं, ठीक है। तो सेगमेंट का मतलब होता है, जरा लिखिएगा, देखिए पहले समझ लीजिए तब बताएँ। देखो ये एक circle है, अगर मैं कोई कॉर्ड खींच दूँ, कॉर्ड, तो ये सर्कुलर पार्ट है और ये कॉर्ड है। तो सर्कुलर पार्ट, सर्कुलर पार्ट बोला हमने, मतलब इतना टुकड़ा, ये सर्कुलर पार्ट, ये, ये सर्कुलर पार्ट और कॉर्ड, थोड़ा कॉर्ड बड़ी खींच दीजिएगा थोड़ा लिखने के लिए। तो इसके जो ये वाला रीजन होता है इसको हम सेगमेंट कहते हैं, ठीक है। तो लिखिए the region between, the region between, the region between circular part and chord, circular part and chord is called segment of the circle, is called segment of the circle. देखो ये एक सेगमेंट है कि नहीं है ये, और ये वाला भी एक सेगमेंट है, तो ये दोनों सेगमेंट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? दोनों सेगमेंट कहलाते हैं। लेकिन जो छोटा है वो माइनर सेगमेंट कहलाता है और जो बड़ा है वो मेजर सेगमेंट कहलाता है। अब आप कहेंगे अगर, अगर, अगर सेंटर से पास हो रही होती तब, तब तो दोनों सेगमेंट सेम हो जाते, क्योंकि जो डायमीटर होता है वो दोनों को इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, तो ये सेगमेंट कहलाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद ये तो आपका हो गया। अगली पा-, अगली बात हमने बताई सेगमेंट, सेगमेंट की। इसके बाद अगला पॉइंट आता है सीकेंट। सीकेंट क्या होता है? देखिए एक लाइन, लाइन बोला हमने, लाइन का मतलब क्या होता है? It is not segment. हाँ, जो इन्फिनाइट लेंथ की हो, a line intersecting the circle at two points, कोई ऐसी लाइन ड्रॉ की जाए जो circle को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती हुई जाए, ठीक है। तो आप लिखेंगे a line passing through the circle, passing through the circle intersecting it, intersecting it at two points, is called secant, इसको सेकेंट कहते हैं। अब कोई भी ऐसी लाइन ड्रॉ कर दीजिए जो इस circle को दो जगह कट करती हुई जाए। हमने ऐसे ड्रॉ कर दिया ऐसे, और ऐसे एरो बना दिया, तो एरो क्या इंडिकेट कर रहा है कि लाइन इनफाइनाइट आगे पीछे जा सकती है। और नेमिंग के लिए आप क्या करो कि यहां पर दो पॉइंट बना दो पी क्यू, तो आप यहां लिखेंगे पी क्यू इज सेकेंट, और पी क्यू के ऊपर ऐसे एरो ऐसे बना दो। ये क्या इंडिकेट करता है कि लाइन दोनों तरफ आगे तक एक्सटेंड की जा सकती है। ठीक है, अब लिखिए arc, A R C arc. The part of the circle is called arc. Arc में लिखिए the part of a circle is called arc. अगला पॉइंट है arc. इसको हम arc कहते हैं। ठीक है, मतलब देखिए ये एक circle है। अब हमने क्या किया, इसका यहां से लेकर के ए पी क्यू यहां तक का पार्ट लिया, तो ये आपका arc हो गया। ठीक है, इसको नाम क्या लिखेंगे, देखिए इसको नाम लिखेंगे arc P A P Q, ऐसा लिखेंगे, या हम ऐसा करते हैं कि ए पी क्यू लिख करके उसके ऊपर ऐसे arc बना देते हैं। अच्छा, एक इधर का पार्ट भी दिख रहा है आपको, इसका नाम क्या दें? देखिए अगर मैं डायरेक्ट ए क्यू बोल देता हूं तो एक कंफ्यूजन हो जाएगा ना कि we are talking about a straight line. अगर मैं डायरेक्ट ए क्यू बोल देता हूं तो ए क्यू ये भी तो हो सकता ना, यहां से यहां तक नहीं हो सकता है। तो आप यहां पर एक बीच में नाम दे दो और ये रास्ता लिखो ए आर क्यू, तो arc ए आर क्यू लिख सकते हैं इसको, arc ए आर क्यू, या हम इसको ए आर क्यू लिख करके ऊपर arc बना दें। अब इसमें बड़ा arc है, एक छोटा arc है, तो हम इसको हम लिख सकते हैं माइनर arc, इसको लिख सकते हैं हम मेजर arc. ठीक है, तो ये arc हो गया जाकर के।
तो कहीं जाना है क्या? नहीं नहीं नहीं, वो आ, वो हमें देखने दीजिए, थोड़ा सा पॉइंट बचा है ख़त्म कर देना, फिर बीच में वो लटक जाएगा ये। नहीं नहीं, वो हमें मालूम है, घड़ी मेरे सामने है, I am seeing, अभी टाइम अप नहीं हुआ है। आप, आपका क्लास ग्यारह पाँच पे स्टार्ट हुआ था, फिर भी वो थोड़ा सा बच-, बचा है तो उसको ख़त्म कर लेते हैं ना। अब देखिए, न-, नहीं, ये, ये जो, ये जो आप जूम में आप पढ़ रहे हैं, ये जूम पेड है, ये सर ने पेड कर रखा है, तो ये रिज्वाइन आप चाहे दो घंटे तीन घंटे मीटिंग करते रहिए, कभी ख़त्म नहीं होगी, ठीक है। ये पेड जूम है उसका, इसलिए ऐसा होता है। अब ज़रा समझिएगा, अब आर्क को ऐसे लिखने के बजाय आप वहाँ arc नोट कर देंगे, क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है कभी-कभी कि किसी ने थोड़ा कम टेढ़ा बनाया तो समझ में नहीं आ रहा ये स्ट्रेट है कि कर्व है, इसलिए वहाँ arc लिखा जाएगा, ठीक है। अब लिखिए सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस। देखिए सरकमफ्रेंस अभी वर्ड यूज कर रहे थे हम, जो बाउंड्री ऑफ circle होती है, ये बाउंड्री ऑफ circle, ये इसको हम सरकमफ्रेंस कहते हैं, ठीक है। तो लिख लीजिएगा the perimeter of circle, perimeter of circle is called circumference. Perimeter का मतलब क्या होता है, यहां से चलेंगे और पूरा ऐसे नाप के यहां पहुंच जाएंगे तो we get the perimeter. The perimeter of circle is called circumference, और इसकी लेंथ को हम बाउंड्री ऑफ circle कह सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट लिखिए सेमी circle. तो ये तो बताया हमने सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस। अगला है semi circle, half of the circle, मतलब जो डायमीटर होता है वो दो टुकड़े में बांटता है उसको, हाँ यही सेमी circle है आपका। इसको डीज कहा जाता है, इसको जब हाथ में पकड़े हैं इसको डीज भी कहते हैं। और प्रोटेक्टर, अच्छा प्रोटेक्टर और कंपास में कंफ्यूजन तो नहीं होता है? हमें होता है, तो हम जानते हो कैसे याद किए हैं ये, उसमें कंपास में ये दो ऐसे होते हैं ना, हम याद किए कंपास, याद हो गया। ऐसे याद करने का तरीका था, क्या करें, कंफ्यूजन होता है। अब लिखिए सेक्टर, सेक्टर दो वर्ड और हैं। देखो सेक्टर और सेगमेंट बड़ा कंफ्यूजन वाला है, जरा सेक्टर समझिएगा। अगला है सेक्टर, देखो ध्यान से, किसी भी circle में अगर दो रेडियस आप खींच दें, यानी ये दो रेडियस खींची हमने ओ ए और ओ बी, तो दो रेडियस और सर्कुलर पार्ट के बीच का जो एरिया होता है वो सेक्टर कहलाता है। ठीक है, तो लिखिएगा sector is the portion, sector is the portion enclosed by two radii and arc. The circ, circ, uh, sorry, sector is the portion enclosed by two radii and arc. दो रेडियाई और arc के बीच का एरिया। देखो ये दो रेडियाई हैं और ये arc है, तो ये सेक्टर है। ये क्या है? सेक्टर। ये दो रेडियाई हैं और ये arc है, तो ये भी क्या है? सेक्टर। ये छोटा है तो माइनर और ये बड़ा है तो मेजर। सेक्टर और सेगमेंट में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सेगमेंट में क्या था? एक कॉर्ड और इसका circle के पार्ट को सेगमेंट कहते थे। किसी कॉर्ड और सर्कुलर पार्ट के बीच का जो एरिया था, जो रीजन था, जो उसको हम कहते थे सेगमेंट। और दो रेडियाई और इसके बीच के एरिया को हम सेक्टर कहते हैं। ठीक है, अब लास्ट लिखिए concentric circles. Concentric circles, concentric circle. देखिए कॉन्सेंट्रिक circle क्या होता है, नाम से लग रहा है कॉन्सेंट्रिक मतलब सेम सेंटर। तो सेम, जैसे आपने एक सेंटर माना और 2 सेंटीमीटर की रेडियस लिया और आपने एक circle खींच दिया और उसी सेंटर से रेडियस को 3 कर दिया, एक और circle खींच दिया, उसी सेंटर से एक और circle खींच दिया, तो आप क्या देख रहे हैं कि सेंटर आपका सेम है, रेडियाई चेंज करते जा रहे हो। तो ऐसे सर्कल्स जिसका सेंटर सेम होता है, ठीक है, तो लिखिएगा two or more circles with the same centre, two or more circles with the same centre are called concentric circles.